Hello student, welcome to my YouTube channel CHEMISTRY BUZZz. Myself Ashish Bhaskar, senior chemistry faculty of Chate group of institution. बच्चों हम लोग इस LECTURE के अंदर डिस्कस करेंगे COINAGE METALS के बारे में, ठीक है। COINAGE METALS के बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं। तो क्वेश्चन तो पहले ये कि COINAGE METALS के बारे में, जैसे हम लोग बात करते हैं कि एंशिएंट टाइम में जो SILVER था, GOLD था, है ना, जैसे आपका COPPER हो गया, तो उसके सिक्के बनते थे, कॉइन बनते थे। तो जनरली हम COINAGE METALS को हम लोग जो जैसे जो आपके मनी है, है ना, जैसे जो आपकी अगर हम बात कर सकते हैं तो जो कॉइन का फॉर्मेशन है, है ना, जो कॉइन, कॉइन जिस तरीके से यूज किए जाते हैं, कॉइन जिस पर्टिकुलर मेटल से आपके डिजाइन किए जाते हैं, तो उनको बेटा हम लोग डालते हैं COINAGE METAL कैटेगरी में। अभी क्वेश्चन है कि इन COINAGE METALS की पोजीशन क्या होगी हमारी पीरियोडिक टेबल के अंदर, तो ध्यान दो COINAGE METALS के बारे में आपको मैंने ऑलरेडी डिस्कस करके रखा है, जब मैं पीरियोडिक टेबल आपको डिस्कस किया था। तो COINAGE METALS बच्चों आपका आता है ये फर्स्ट बी, ठीक है, फर्स्ट बी, और फर्स्ट बी मतलब जो एलेवेंथ, हम बात कर रहे हैं यहाँ पे एलेवेंथ ग्रुप, ठीक है, फर्स्ट बी भी हम लोग बोलते हैं इसको, ठीक है, it is a modern rules, तो फर्स्ट बी बोलो या फिर इसे आप एलेवेंथ ग्रुप भी बोल सकते हो, जहाँ पे आपको देखने को मिलता है COPPER मिलता है और SILVER आपको मिलेगा, ठीक है, और आपको GOLD मिलेगा। COPPER का जो आपका एटॉमिक नंबर है वो 29 है, ठीक है। नेक्स्ट आपका इसका 47 रहेगा। नेक्स्ट बेटा आपके GOLD का रहता है 79। और इस एलेवेंथ ग्रुप के बाद अगर आपको पता है तो कौन सा ग्रुप आता है, वो आता है आपका ट्वेल्थ ग्रुप, ठीक है, लास्ट ग्रुप होता ही है, ठीक है, ट्वेल्थ ग्रुप। इसको हम लोग अगर इसमें फर्स्ट बी बोलेंगे तो इसको हम लोग बोलेंगे सेकंड बी, ठीक है। और यहाँ पे जो एलिमेंट आपको मिलते हैं बेटा, COPPER के बाद क्या मिलता है, जिंक मिलता है, ठीक है। SILVER के बाद क्या मिलेगा, कैडमियम मिलता है। और GOLD के बाद क्या मिलता है आपको, मरकरी मिलता है। तो एटॉमिक नंबर ही आप देख सकते हो यहाँ पे इसका 30 होगा, ये 47 का 48 हो जाएगा और ये आपका रहेगा 80। इसके पहले अगर आप बात करोगे तो आ, first A, first sorry first B से पहले आपको जो मिलेगा वो कौन सा ग्रुप रहता है, टेंथ ग्रुप, ठीक है, टेंथ ग्रुप रहेगा। तो आपको पता है एट्थ नाइन टेंथ एक साथ एक साथ आते हैं। एट्थ ग्रुप हो गया, नाइन्थ ग्रुप हो गया और टेंथ, ये तीनों ही ग्रुप एक साथ आते हैं, जिसको हम लोग रोमन से रिप्रेजेंट करते हैं एट्थ, ठीक है। मतलब अगर मैं इसको करूँ रिप्रेजेंट तो 5 6 7 8, तो इस ग्रुप को हम मॉडर्न रूल्स में इस तरीके से करते हैं रिप्रेजेंट, ठीक है। तो इसमें कौन कौन से एलिमेंट आते हैं वो देख लो। इसमें पहला एलिमेंट आता है आपका आयरन। नेक्स्ट बेटा ग्रुप की बात कर रहे हैं तो आपको यहाँ से मिलता है रुथेनियम मिलेगा और मिलेगा आपको ऑस्मियम। जरा इसके एटॉमिक नंबर की बात करते हैं तो ये 20, आपके COPPER कितना था, 28 था। ये आपका नाइन्थ ग्रुप में, नाइन्थ ग्रुप हो गया, आयरन का ये एट्थ ग्रुप हो गया है, right, it is eighth group. Iron हो गया है, रुथेनियम हो गया, ऑस्मियम हो गया है, it is a eighth group. Ninth group की अगर बात करेंगे तो नाइन्थ में आपको जो मिलता है कोबाल्ट हो गया, रोहिनियम हो गया और आपका एडियम हो गया। और अगर मैं टेंथ ग्रुप की बात करूँ तो टेंथ के अंदर आपको मिलेगा निकल मिलता है, पैलेडियम मिलता है और आपको प्लेटिनम मिलता है, बिल्कुल सही। तो ये टेंथ हो गया, देन एलेवेंथ आएगा, देन आपका ट्वेल्थ आएगा, ठीक है ना। तो जो इंपॉर्टेंट है वो मैंने आपको यहाँ पे लिख दिया ग्रुप, ग्रुप के अकॉर्डिंग एलिमेंट के कॉम्बिनेशन, जहाँ पे आपको ये देखो एट्थ का ये हो गया आपका ग्रुप वाइज, नाइन्थ में आपको ये एलिमेंट मिलेंगे, टेंथ में आपको ये मिलेगा। मतलब आप ये देखो कि COINAGE METAL से पहले वाले, मतलब कॉपर SILVER GOLD से पहले वाला ग्रुप कौन सा है, वो आपका निकल प्लेटिनम पैलेडियम का है, ठीक है ना। निकल पैलेडियम और आपके प्लेटिनम, बिल्कुल सही। और एटॉमिक नंबर आप देखोगे तो निकल कितना होता है आपका 28 होता है, और पैलेडियम का होता है 46 और प्लेटिनम का होता है 78। और इसके बाद आपको COINAGE METALS मिलेंगे और लास्ट में आपको मिलते हैं ये आपके जिंक कैडमियम एंड मरकरी। तो ये मैंने पहले बताया आपको कि COINAGE METALS की हमारी पोजीशंस किस तरीके से है पीरियोडिक टेबल के अंदर, ये आपका कंफर्म हो गया। अब इसके बाद हम लोग बात करेंगे यहाँ पे इनकी, अ, अदर प्रॉपर्टीज को लेके। Configuration, next point is electronic configuration for the COINAGE METALS, ठीक है, अ, जिसको हम करेंसी मेटल्स के नाम से भी कॉल कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे, अ, कॉपर को लेके। तो कॉपर के लिए बच्चों के एल एम एन, पहले बताऊँ इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है, 29 होता है, ऑलरेडी लिखा है मैंने। इसमें के एल एम एन के अकॉर्डिंग बच्चों इसका क्या होगा कन्फ्यूजन, टू कॉमा एट टेन हो गया, देन आपका 18 आएगा, 28 और आपका 1। इसके हम, अ, बैलेंसल कन्फ्यूजन की बात कर लेते हैं तो वो आपको मिलता है, ये, अ, थ्री डी सीरीज़ का एलिमेंट है, मतलब फोर्थ पीरियड का एलिमेंट जाएगा, तो इसका मतलब ये हो जाएगा आपका थ्री डी टेन और लास्ट में मिलेगा आपको फोर एस वन, ठीक है। यस, नेक्स्ट हम बात करते हैं, अ, कॉपर के बाद SILVER हो गया। SILVER का बेटा एटॉमिक नंबर कितना है आपका है, 47 है। तो 47 इलेक्ट्रॉन्स को हम लोग फिल करेंगे के एल एम एन के अंदर, तो कितना होगा, टू कॉमा एट टेन हो गया, then eighteen, then eighteen, then last में आपका 1, बिल्कुल। इसके हम, अ, बैलेंसल कन्फ्यूजन की बात कर लेते हैं, अ, इनर्ट गैस को लेके, तो फिर वहाँ से आपको ये मिलता है, ये थ्री डी ऊपर वाला, नीचे आपको फोर डी टेन मिलेगा और लास्ट मिलेगा आपको फाइव एस वन, ठीक। इसी तरीके से next element is a gold. तो गोल्ड का एटॉमिक नंबर कितना है बच्चों, 79 है। तो 79 को हम लोग फिल करेंगे के एल एम एन के अंदर, तो ये आपको मिल जाएगा 79 के अंदर, आ, two comma eight comma eighteen comma thirty two, next comma eighteen comma one, ठीक है। और लास्ट एलिमेंट बच्चों इसमें आपका रेडियोएक्टिव रहता है, ठीक है, तो उसके बारे में हमारे, आ, सिलेबस में नहीं है, यू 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 करके बोलते हैं, ठीक है, तो ये हमारे सिलेबस में नहीं है, इसको हम लोग यहाँ पे कट कर देते हैं, ठीक है। तो उस पर कन्फ्यूजन पे जाना नहीं है, बाकी उसका जो कन्फ्यूजन बनेगा वो sixty ten seven S one हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गई इसके आपके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन।
तो जो इलेक्ट्रॉनिक कन्फिगरेशन को हम लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं कि जो आपका आउटर मोस्ट शेल है, है ना, इन एलिमेंट्स का, उन सब में आपको क्या दिख रहा है लास्ट में, आपको दिख रहा है एन एस वन। क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है? हर जगह आप जिस भी आप कन्फ्यूजन को देखो, चाहे आप कॉपर का देखो बेटा फोर एस वन है, फाइव एस वन है, और इसे गोल्ड की ज़रा बात कर लेते हैं तो गोल्ड का आपको जो कन्फ्यूजन आ जाता है वो आता है लास्ट में फाइव डी टेन और सिक्स एस वन। तो यहाँ भी आपको सिक्स एस मतलब एन एस वन आपको हर जगह दिख रहा है। तो जब मैंने यहाँ पे कन्फ्यूजन किया तो आपको ये दिख रहा है क्लियर कि आउटर मोस्ट शेल जो भी एलिमेंट्स की डिफाइन कर रही है उन सबके पास एक ही इलेक्ट्रॉन्स आपका प्रेजेंट है एन एस वन आपको दिख रहा है। ठीक है, जब पेनल्टीमेट सेल की बात करते हैं तो वहाँ पे कितने कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं बेटा, देखो इसमें कितने हैं एटीन, यहाँ भी कितने हैं पेनल्टीमेट के अंदर, ये भी आपका यहाँ पे, अ, वन मतलब ये वाला एटीन, ठीक है, और यहाँ भी आपका एटीन, मतलब आउटर मोस्ट सेल से जस्ट पहले की सेल, हम सेल्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो जब हम पेनल्टीमेट, अ, पेनल्टीमेट सेल की बात करते हैं तो वहाँ पे हर जगह क्या है एटीन इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है। एटीन इलेक्ट्रॉन्स का मतलब बेटा क्या है, ये हो गया आपका एन माइनस वन। ध्यान दो, कभी कभी क्या होता है पेनल्टीमेट सेल में जो एटीन इलेक्ट्रॉन्स है वो आपके जो जनरल कॉन्फ़िगरेशन है ऑर्बिटल्स को लेके वहाँ डिफाइन नहीं करते, उसको मैं डिफाइन कर रहा हूँ। एन माइनस वन, यहाँ से आपको ये एस टू, एस टू मतलब एस के पास दो हो गए हैं, पी के पास आपके सिक्स होंगे और डी के पास कितने होंगे टेन। आप ऐड कर लो तो कितने होंगे एट प्लस टेन एटीन। तो ये आपका ये रिप्रेजेंट कर रहा है पेनल्टीमेट सेल को, this is represent the penultimate shell. तो पेनल्टीमेट सेल में कितने बच्चों आपके एटीन इलेक्ट्रॉन्स इस तरीके से आपके प्रेजेंट हैं, जहाँ पे एन माइनस वन का मतलब एक आपके एस से कम, मतलब एन की वैल्यू आपकी एक कम है, एस तो लास्ट में आपको डिफाइन होता है, तो एस के पास दो, पी के पास सिक्स, डी के पास कितने हो गए हैं टेन। तो इस तरीके से फिर इसका जो general electronic configuration for the coinage metal, for the currency metals क्या बनेगा, तो आप यहाँ पे निकाल सकते हो, ये बनेगा N minus one H two, फिर यहाँ पे जाएगा ये एन माइनस वन पी के साथ six, next N minus one D ten और लास्ट में होगा आपका एन एस वन। तो this is the general electronic configuration for the coinage metals. Coinage metals के लिए ये आपका हो गया है जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, जहाँ पे कॉपर की बात करो आप, silver की बात करो, गोल्ड की बात करो, आसानी से आप यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन को निकाल पाओगे। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे इनके कुछ ऑक्सीडेशन हिस्ट्री, जैसे कॉपर। अगर कॉपर से हम लोग कॉपर प्लस टू डायरेक्ट बात करेंगे, इनका क्या आपका यहाँ पे कॉपर प्लस टू की बात करें, इलेक्ट्रॉन्स आपके जा रहे हैं बाहर, तो इसका मतलब कॉपर के लास्ट में क्या था आपका थ्री डी टेन था, फोर एस वन था, तो दो इलेक्ट्रॉन्स बाहर जाने, एक फोर एस से बाहर जाएगा तो फोर एस जीरो हो जाएगा और थ्री डी नाइन हो जाएगा, तो ये मिलेगा आपको थ्री डी नाइन। इसी तरीके से हम बात करते हैं silver को लेके, तो silver का बेटा कन्फ्यूजन क्या था, ग्राउंड स्टेट वो था आपका four D ten five S one, तो दो इलेक्ट्रॉन्स बाहर जाएंगे तो मतलब आपको अगर ए जी प्लस टू को लेके बात करें डाइवेलेंट को लेके, तो क्या आंसर बनेगा, direct answer four D नाइन होगा। इसी तरीके से हम गोल्ड की बात कर लेते हैं। गोल्ड को अगर मैं लिखूं अगर ए you plus three की तरफ, तो इसका बेटा क्या होगा आपका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। अच्छा, गोल्ड की बात करते हैं तो ग्राउंड स्टेट में क्या होता है, five D ten six S one होता है। तो सिक्स एस वन एक तो वो बाहर जाएगा और डी से आपके दो बाहर चले जाएंगे तो आपको मिलेगा फाइव डी एट, ठीक है। तो ये ऑक्सीडेशन जो नंबर हैं, है ना, इलेक्ट्रॉन्स को रिलीज करने के बाद उनका कन्फ्यूजन किस तरीके से हो रहा है वो आपको यहाँ पे देखना है। इसके बाद हम लोग बात करेंगे इसकी कुछ बैलेंसीज के बारे में, कुछ इंपॉर्टेंट जो स्टेबल बैलेंसीज हैं उसके ऊपर हम लोग फोकस करेंगे, ठीक है, COINAGE METALS की। जब बैलेंसी की बात करते हैं तो आपके जो ट्रांजिशन एलिमेंट्स हैं वो आपकी वेरिएबल बैलेंस, वैसे भी पता है कि ट्रांजिशन जो एलिमेंट्स होती हैं वो वेरिएबल बैलेंसी को शो करते हैं, ठीक है। तो वेरिएबल बैलेंसी को शो करते हैं। जहाँ पे हम कॉपर की बात करते हैं तो कॉपर दो टाइप की बैलेंसी शो करता है। यस, कॉपर आपकी टू टाइप की बैलेंसी शो करेगा। एक तो बच्चों शो करता है क्यूप्रस, मतलब आपका ये हो जाएगा प्लस वन, है ना, प्लस वन को हम लोग बोलते हैं क्यूप्रस, ठीक है, this is a cuprous. और सेकंड शो करता है C U plus two, C U plus two का मतलब है बेटा आपका क्यूप्रिक, ठीक है, क्यूप्रिक। तो कॉपर दो टाइप की वैलेंसी शो करता है, एक तो बच्चों शो करता है आपकी प्लस वन में जिसको हम लोग बोलते हैं क्यूप्रस, और सेकंड आपका प्लस टू जिसको हम लोग बोलते हैं क्यूप्रिक, ठीक है। इसके बाद अगर मैं जनरली बात करूं कि, आ, क्यूप्रस से क्यूप्रिक, है ना, तो दोनों में से स्टेबल कौन सा होगा, तो वहाँ पे हम लोग कन्फ्यूजन को चेक कर लेते हैं और उसके बेस पे उसकी स्टेबिलिटी को डिफाइन करते हैं। लेकिन आपका ये जो, आ, क्यूप्रस होगा वो आपका आसानी से कन्वर्ट हो जाता है क्यूप्रिक के अंदर, ठीक है ना। तो देखेंगे तो आपका two moles of C U plus one ये कन्वर्ट होता है सी यू प्लस टू के अंदर एंड रिलीजिंग ऑफ कॉपर, ठीक है। तो ये आपका एक स्टेप है जहां से क्यूप्रस आपके क्यूप्रिक के अंदर चेंज हो रहा है। अच्छा, कुछ आपके इनसॉल्युबल, कुछ इनसॉल्युबल आपके क्यूप्रिक के, आ, क्यूप्रस से कुछ आपके सॉल्ट हैं जो आपके, आ, स्टेबल नहीं होते हैं, है ना। हम बात कर रहे हैं क्यूप्रस के सॉल्ट की, तो जिसमें आपका एक आ जाता है C U two C L two, ये स्टेबल नहीं होता है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं C U two I two, it is also unstable, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं तो C U two C N twice, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं तो C U two C N S, ठीक है। हम्म, ध्यान देते हैं। तो इसमें एक्चुअली हम जो लोग जो बैलेंसी को देख रहे हैं तो बैलेंसी के अंदर जो प्लस वन जो लोअर ऑक्सीडेशन नंबर वाला है वो उसको हम क्यूप्रस बोलेंगे, लास्ट में सफिक्स आपका अस आएगा। जो हायर ऑक्सीडेशन नंबर है प्लस टू वाला उसको हम बोलेंगे क्यूप्रिक आयन, ठीक है। और यहाँ पे जो क्यूप्रस आयन है वो कन्वर्ट हो जाता है क्यूप्रिक के अंदर, और जब क्यूप्रिक में कन्वर्ट होगा तो उसकी रिएक्शन ऑलरेडी मैंने यहाँ पे आपको डिस्कस कर दिया है, ठीक है। तो <clears throat> इसके बाद नेक्स्ट आपका एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि जो इनसॉल्युबल क्यूप्रस सॉल्ट है वो कौन-कौन से हैं, वो C U two C L two हो गया, C you to I to हो गया, C U two C N twice हो गया, C U two C N S twice हो गया, ठीक है। ये आपके क्या है, इनसॉल्युबल है और आपके स्टेबल हैं, ठीक है, स्टेबल है, स्टेबल है, ठीक है, इनसॉल्युबल। इसके बाद बात करते हैं कॉपर के बाद SILVER की तरफ। तो SILVER बच्चों शो करता है जनरली मोनोवैलेंसी, मोनोवैलेंसी का मतलब क्या है, प्लस वन। SILVER जनरली आपकी मैक्सिमम केस में आपका मोनोवैलेंसी ही शो करता है। तो इसके जो आपको कंपाउंड देखने को मिलेंगे वो कैसे बेटा होंगे, आपके मोनोवैलेंट में ही होंगे, है ना, क्योंकि प्लस वन वैलेंसी के साथ। लेकिन कुछ कंपाउंड ऐसे भी रहते हैं जो आपकी बाई वैलेंट के अंदर, मतलब जिसको हम बोलते हैं डाई वैलेंट, ठीक है, not by valent, di valent, ठीक है, दो वैलेंसी। वो कुछ आपके स्पेशल केसेस होंगे, वहाँ पे आप बात करेंगे, वो बहुत ही रेयर होंगे, उनके बारे में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट बात करने वाले हैं गोल्ड को लेके। तो जिस तरीके से आपका कॉपर हो गया, SILVER हो गया, अब गोल्ड, तो गोल्ड भी आपके <clears throat> दो टाइप के ऑक्सीडेशन स्टेट को शो करता है, ठीक है, जिसमें आपका, अ, फर्स्ट अगर मैं बताऊं तो रहता है आपका ए यू प्लस वन और सेकेंड आपका जो रहेगा वो रहता है A U plus three. A U plus one के बारे में बात करते हैं तो ए यू प्लस वन को बेटा हम लोग बोलते हैं ऑरस, ठीक है, A U R O U S, last में अस आएगा, इट इज ए ऑरस, ठीक है। और ये मोनोवैलेंट हो गया, ये आपका ट्राईवैलेंट हो गया, ट्राईवैलेंट के अंदर इसको बोलते हैं हम लोग auric, A U R I C, ठीक है, ये आपके ऑरिक को रिप्रेजेंट करेगा। अभी इसमें जब स्टेबिलिटी की बात करते हैं तो ऑरस सॉल्ट जो होंगे, ऑरस के जो कंपाउंड होंगे मतलब प्लस वन वाले होंगे, वो आपके स्टेबल नहीं होते हैं, जहाँ पे ये आसानी से बेटा कन्वर्ट हो जाता है आपके ऑरिक के अंदर। तो देखेंगे ध्यान से, three moles of A U plus one, it is aurous, ये कन्वर्ट हो जाता है आपका ए यू प्लस थ्री के अंदर और रिलीज करेगा आपका टू ए यू, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो मतलब आपके जो ऑरस के सॉल्ट होंगे वो अनस्टेबिलिटी रिप्रेजेंट करते हैं, वो आपके ऑरिक में कन्वर्ट हो जाते हैं। जहाँ पे आप हम फाइनली कंक्लूड करने वाले हैं स्टेबल बैलेंसीज के बारे में, ठीक है। स्टेबल बैलेंसीज सबसे पहले कॉपर की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो कॉपर के अंदर आपकी स्टेबल वैलेंसी बच्चों कौन सी होगी, डाई वैलेंट, ठीक है, डाई वैलेंट का मतलब बेटा टू। नेक्स्ट SILVER के बारे में बात करते हैं तो SILVER की आपकी स्टेबल वैलेंसी कौन सी होगी, मोनोवैलेंट, ए जी प्लस वन जो हमने डिस्कस किया था। नेक्स्ट गोल्ड के बारे में बात कर लेते हैं तो गोल्ड का जो स्टेबल है वो रहता है ट्राईवैलेंट, ठीक है, ट्राई वैलेंसी। तो ये आपको ध्यान रखना है जो स्टेबल हमारी बैलेंसीज हैं। तो वहाँ पे आपको मैं दिख भी रहा था कि जो आपका क्यूप्रस था, है ना, वो आपके, अ, क्यूप्रिक में चेंज हो रहा था, डाईवैलेंट के अंदर जो स्टेबल था। SILVER आपको प्लस वन में स्टेबल मिलता है और गोल्ड आपका मिलता है ट्राईवैलेंट, मतलब ये स्टेबल है। और ये सब के सब हम डिस्कस कर रहे हैं on the basis of the electronic configuration, stability की जो हम यहाँ पे डिस्कशन कर रहे हैं।
इसके बाद नेक्स्ट बच्चों हम बात करेंगे इनकी कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं। सबसे पहले बात करेंगे इसकी हम लोग PHYSICAL PROPERTIES। तो PHYSICAL PROPERTY में सबसे पहले मैं आपको बताऊँ कि ये जो हमारे मेटल्स हैं वो सब के सब बच्चों कैसे हैं, टफ। कोई मेटल्स हैं तो ऑब्वियसली बच्चों कैसे होंगे आपके, टफ रहेंगे, डक्टाइल, जो आपके मेटल की प्रॉपर्टी वही टफ हो गया, डक्टाइल हो गया, और आपके highly malleable, highly malleable, highly malleable, ठीक है। इसके साथ साथ जब हम SILVER और GOLD की बात करते हैं तो SILVER और जो आपका GOLD हो गया, ठीक है, SILVER और GOLD as compare to COPPER, ये आपका मोर डक्टाइल होता है और आपका मेलेबल भी होगा। तो कॉपर के कंपैरिजन में, कॉपर के कंपैरिजन में अगर आप बात कर रहे हो तो SILVER और GOLD इसका जो डक्टाइल नेचर है और जो मेलेबिलिटी नेचर है वो आपका कैसा होता है अधिक as compare to COPPER, SILVER और GOLD का। इसके बाद बात करते हैं हम इलेक्ट्रिसिटी के लिए कंडक्टिविटी को लेके, तो आपका जो SILVER है वो बेस्ट कंडक्टर होता है इलेक्ट्रिसिटी का, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है because of इस इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। तो SILVER जो होगा एजी, ठीक है, ये आपका रहता है बेस्ट कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है, SILVER is the best conductor of electricity. इसके बाद आपको पता है ये मेटल्स हैं, तो इनकी PHYSICAL PROPERTY में इसके जो मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट होंगे वो भी आपके कैसे होंगे, हाई होंगे। और एज वेल एज आपके ये ट्रांजिशन एलिमेंट्स हैं तो इनके पास availability of inner D electrons, ठीक है, तो जिसकी वजह से यहाँ पे आपकी बॉन्डिंग भी देखने को मिलेगी। और बॉन्डिंग आपको मिलेगी तो ऑब्वियसली कि यहाँ पे आपके मेटल के क्रिस्टल्स आपको ये ज्वाइन होंगे, उसकी वजह से बेटा यहाँ पे हार्डनेस आपको देखने को मिलेगी। तो अब आपकी हार्डनेस मैक्सिमम होगी, बॉन्डिंग मैक्सिमम होने वाली है, तो जिसकी वजह से इनका जो मेल्टिंग पॉइंट रहेगा, ठीक है, और जो आपका बॉइलिंग पॉइंट, जनरली हम मेल्टिंग पॉइंट की बात कर लेते हैं तो वो जनरली कैसा रहेगा, आपका मैक्सिमम रहेगा। क्लियर है। अच्छा, इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे कि कॉपर, SILVER, GOLD में से सबसे हाईएस्ट आपका मेल्टिंग पॉइंट किसका होता है, तो सबसे हाईएस्ट होता है बेटा कॉपर का। कॉपर का मेल्टिंग पॉइंट आपका सबसे हाईएस्ट होता है इन डिग्री सेल्सियस, इसकी वैल्यू होती है समथिंग 1083 डिग्री सेल्सियस। नेक्स्ट बात करते हैं बॉइलिंग पॉइंट को लेके, तो बॉइलिंग पॉइंट की वैल्यू भी आपको मैक्सिमम मिलती है, बट इन तीनों में से सबसे अधिक आपको ऑब्वियसली कॉपर की ही मिलेगी। तो कॉपर का आपका जो बॉइलिंग पॉइंट होता है it is around 2595 degree Celsius. इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की तरफ हम लोग चलते हैं, एटॉमिक साइज।
एटॉमिक साइज को लेके बात करते हैं तीनों एलिमेंट को, COINAGE METALS को लेके। तो एटॉमिक साइज ऑब्वियसली पता है कि इन एलिमेंट्स की काफ़ी लास्ट में आ रहे हैं, तो इनका साइज कैसा होगा आपका, स्मॉल साइज, ठीक है, स्मॉल साइज के आपके एलिमेंट रहेंगे। लेकिन आपके जो गोल्ड और SILVER है इनका साइज लगभग आपका सेम होता है, ठीक है। गोल्ड हो गया और आपका SILVER हो गया, इन दोनों का साइज आपका जो होता है वो नियरली सेम होता है, नियरली सेम। लेकिन जब इसमें आप एक क्वेश्चन है कि इन दोनों का साइज इतना नियरली सेम है, क्योंकि आपको पता है कि पहले आपका कॉपर आएगा, फिर SILVER आएगा, फिर आपका गोल्ड आएगा, तो गोल्ड का इतना कम क्यों हो चुका है साइज, SILVER के बराबर क्यों पहुँच चुका है? क्योंकि आपको पता है कि ऊपर तो पहले कॉपर आएगा, फिर आपका SILVER आएगा, फिर गोल्ड आएगा। तो यहाँ पे जो गोल्ड का साइज है वो SILVER के बराबर क्यों हो गया है? तो इसके पीछे रीजन बच्चों मैंने पहले पढ़ा था लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन, अगर आपको पता है तो because of lanthanide contraction ये जो साइज आपको दिख रहा है वो कहीं ना कहीं आपका गोल्ड का साइज आपका छोटा हो चुका है, और वो जब कॉन्ट्रैक्शन और वो SILVER के लगभग आपके इक्वल हो जाता है, ठीक है। ध्यान रखना है लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन, क्योंकि यहाँ पे आपकी filling of four F shell, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे रीजन आपको, filling of four F shell, जिसकी वजह से बेटा यहाँ पे आपका जब एटॉमिक वॉल्यूम के बारे में बात कर लेते हैं, इसका एटॉमिक वॉल्यूम भी बेटा काफ़ी कैसा छोटा होगा because size आपका छोटा है। और इसमें जब वॉल्यूम की बात करेंगे तो SILVER GOLD का लगभग आपको देखने को सेम मिलता है। नेक्स्ट बात करते हैं डेंसिटी को लेके, जो इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट्स हैं वो मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। डेंसिटी को लेके बात कर लेते हैं तो आपके डी ब्लॉक एलिमेंट हैं, ऑब्वियसली बड़े हैवी हैवी आपके मेटल्स हैं, तो इनकी डेंसिटी बच्चों क्या होगी, ऑब्वियसली अधिक होगी। लेकिन जब हम कॉपर SILVER GOLD की बात करेंगे तो डेंसिटी आपकी इंक्रीज करती है, ठीक है। तो कॉपर हो, SILVER हो, गोल्ड हो, तो डेंसिटी की वैल्यू क्या करेगी बच्चों आपकी इंक्रीज करती है। सबसे ज़्यादा डेंसिटी बच्चों होती है आपकी किसकी, गोल्ड की होती है, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं आयोनाइजेशन एनर्जी के बारे में। आयोनाइजेशन एनर्जी, तो आयोनाइजेशन एनर्जी के बारे में बात करते हैं तो आपको पता है कि ये हमारे जो एलिमेंट, बेटा एलिमेंट्स में इलेक्ट्रॉन्स को बाहर निकालना, जब ये छोटे साइज के हमारे एलिमेंट मेटल्स हैं तो आपको पता है कि यहाँ पे क्या आपके इलेक्ट्रॉन्स को निकलना काफ़ी डिफिकल्ट होगा ऑब्वियसली, क्यों? क्योंकि स्मॉल साइज का है। जब ये स्मॉल साइज का है तो उसके पीछे फिर क्या होगा कि आपका जो न्यूक्लियर चार्ज होगा उसकी वैल्यू कैसी होगी, मैक्सिमम होगी। अरे भाई साइज स्मॉल है ना, तो न्यूक्लियर चार्ज कैसा, मैक्सिमम होगा। तो उस केस में जो अट्रैक्टिव फोर्स की वैल्यू होगी in between outermost electrons and nucleus, जहाँ प्रोटॉन्स प्रेजेंट है, वो अधिक हो जाएगा। तो फिर आयोनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू जनरली बच्चों इसकी कैसी होती है, आपकी इन मेटल्स की, COINAGE METALS की हाई होती है, ठीक है। एक दिन आपको समझ में आना चाहिए, क्लियर हो गया।
इसके बाद जब मैं बात करूंगा कि इसमें, इसमें जो ट्रेंड है वो क्या होना चाहिए, तो इसमें ट्रेंड वो क्या होता है, रेगुलरली ना तो इंक्रीज करती है ना ही आपकी डिक्रीज करती है। कॉपर SILVER GOLD की बात करें, कॉपर SILVER और गोल्ड की, तो सबसे पहले वैल्यू क्या करती है आपकी, डिक्रीज करती है, फिर इंक्रीज करती है। तो कॉपर से अगर आप SILVER की तरफ जा रहे हो तो वैल्यू आपकी डिक्रीज करेगी आयोनाइजेशन एनर्जी की, और फिर वैल्यू आपकी क्या करती है, आप SILVER से गोल्ड की तरफ मूव करोगे तो वैल्यू आपकी इंक्रीज करती है, ठीक है। हम बात कर रहे हैं आयोनाइजेशन एनर्जी की, ठीक है। तो कॉपर SILVER की तरफ बच्चा आपकी डिक्रीज करेगी, फिर आपकी इंक्रीज करती है। हम बात करते हैं on the basis of their electronic configuration, ठीक है, उसकी स्टेट पे लेके हम लोग बात करते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद बात करते हैं इसकी हम ऑक्सीडेशन पोटेंशियल को लेके। ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल को लेके बात कर रहे हैं तो आपको पता है SRP, standard reduction potential value. तो ये जो हमारे COINAGE METALS होते हैं, COINAGE METALS की जनरली आपको, अगर आपको पता है इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज, तो इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में मैंने डिस्कस भी किया था कि ये जो हमारे, अ, अ, एलिमेंट्स हैं COINAGE METALS में, आपको पता है कॉपर है, SILVER है, गोल्ड है, तो इनकी जो एसआरपी वैल्यू होती है, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू, अगर मैं इसको ऑक्सीडाइज करके भी डिफाइन करूं तो देखो इसमें दो चीज़ें हैं, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू इसकी बच्चों COINAGE METALS कैसी होती है, पॉजिटिव होती है। कैसी होती है, पॉजिटिव होती है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे ऐसा करके बोलूँ S O P value, standard oxidation potential value, तो वो बेटा रहेगी इसकी आपकी नेगेटिव। ये ऑक्सीडेशन करा के देख लो आप, जैसे कॉपर से स्टेबल बेटा क्या होगा, सी यू प्लस टू होगा, रिलीजिंग ऑफ टू इलेक्ट्रॉन्स, ये वैल्यू आपकी जो स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन वाली वैल्यू है वो आपकी नेगेटिव होती है, ठीक है। इसी तरीके से आपका जो SILVER है वो मोनोवेलेंट में जाएगा बेटा ए जी प्लस वन के अंदर, रिलीजिंग ऑफ वन इलेक्ट्रॉन्स, ये भी आपकी एस ओ पी वैल्यू आपकी negative but S R P value positive होती है। नेक्स्ट गोल्ड के बारे में बात करूँ तो गोल्ड बच्चों प्लस थ्री में जाएगा, ए यू प्लस थ्री, ठीक है, sorry A U plus three, releasing of three electrons, तो ये भी बच्चों आपकी नेगेटिव होती है एस ओ पी वैल्यू, ठीक है। कॉपर अगर कॉपर प्लस वन में जाएगा तो भी नेगेटिव होता है, गोल्ड अगर गोल्ड प्लस वन में जाएगा तो भी आपकी नेगेटिव। तो ध्यान दो कि जो एस ओ पी वैल्यूज है आपकी COINAGE METALS के लिए वो आपकी नेगेटिव होती है, but S R P values के लिए कैसी होती है, आपकी पॉजिटिव होती है। समझ में आ गया, क्लियर हो गया। अच्छा, अभी क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि हमारे जो डी ब्लॉक एलिमेंट है क्या आसानी से इलेक्ट्रॉन बाहर निकाल लेते, नहीं निकाल रहे थे, तो इनकी बहुत ही स्मॉल टेंडेंसी होती है, स्मॉल नेचर होता है अपने इलेक्ट्रॉन्स को लूज करना। समझ में आ रहा है आपको? अच्छा, तो जनरली आपको पता है कि हमारे कॉपर SILVER GOLD में अगर आप बात करते हो तो कॉपर SILVER GOLD की तरफ अगर आप ट्रेवल कर रहे हो तो जो नोबल करेक्टर है, जो नोबल नेचर है, जो आपकी रिएक्टिविटी का बिहेवियर है, वो कहीं ना कहीं आपके रिएक्टिविटी बिहेवियर डिक्रीज करता है। आप कॉपर से SILVER की तरफ जा रहे हो, SILVER से गोल्ड की तरफ जा रहे हो, तो मतलब जो नोबल बिहेवियर है वो क्या करता है आपका इंक्रीज करता है। समझ में आ रहा है? जनरली हम बोल देते हैं कि SILVER GOLD ऑलमोस्ट आपके कैसे होते हैं, नॉन रिएक्टिव होते हैं, ठीक है। ये आपको पूरा पॉइंट आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट बेटा हम लोग बात करते हैं इसके कलर को लेके।
जब ये सॉल्ट्स की फॉर्म में होंगे, जब आपके ये COINAGE METALS सॉल्ट्स की फॉर्म में होंगे, सॉल्ट्स का मतलब बेटा आयंस आपको मिलेंगे, ठीक है इनके, तो जब ये आयोनिक फेज में होंगे, कैटायनिक फेज में होंगे, तो ये कलर शो करते हैं। तो पहला तो क्वेश्चन है कि ये कलर शो करेंगे कि नहीं करेंगे, ठीक है। तो आंसर बच्चों बहुत क्लियर है कि यहाँ पे आपको मिलेगा कन्फिगरेशन क्या मिलता है, N minus one D ten configuration मिलता है। तो ये बच्चों आप पे कैसे होते हैं, फर्स्ट केस में बता रहा हूँ मोनोवैलेंट में, ठीक है, ध्यान दो मोनोवैलेंट। अगर ये मोनोवैलेंट्स के अंदर होंगे तो उस केस में इनका जो ऑक्सीडेशन नंबर होगा वो आपका जाएगा N minus one D ten, last आपका इलेक्ट्रॉन एस से बाहर चला जाएगा, तो ये बच्चों रहते हैं कलरलेस, ठीक है। कलरलेस बहुत जगह आपको व्हाइट लिखा मिलेगा, ठीक है, ध्यान देना मोनोवैलेंट के अंदर होंगे तो बच्चों रहेंगे आपके कलरलेस, ठीक है। जैसे आपको मैं कन्फ्यूजन बता देता हूँ, जैसे कॉपर मैंने डिस्कस अभी किया था, सी यू प्लस वन में होगा तो आपको कितना मिलेगा टू एट एटीन, और यहाँ मिलता है आपको थ्री डी टेन। के एलिमेंट देख लो और ये वाला देख लो, ए जी प्लस वन देख लो आप, तो क्या मिलेगा two comma eight comma eighteen comma eighteen, एक बार जगह चला जाएगा तो ये आपको बचेगा, बाकी यहाँ से आपको मिल जाएगा फोर डी टेन। पूरी तरीके से स्टेबल है, फुली फिल्ड है। गोल्ड की बात कर लो प्लस वन में तो ये मिलता है two comma eight comma eighteen comma thirty two comma eighteen, बंद होगा वो बाहर चला जाएगा, यहाँ मिलेगा आपको फाइव डी टेन। तो आप देख सकते हो कि मोनोवैलेंट के अंदर ये कैसे होते हैं, कलरलेस होते हैं, ठीक है। मैंने आपको यहाँ पे क्लियर कर दिया है। अभी क्वेश्चन ये होता है कि अगर ये डाइवैलेंट के अंदर होगा तो फिर सीन कैसे बनेगा, तो वो भी देख लो। अगर ये मैं बात करूँ कि यहाँ पे अगर ये डाइवैलेंट मतलब इनके पास अगर आपका पॉजिटिव चार्ज है, प्लस टू चार्ज है, जो हम स्टेबिलिटी की बात कर रहे थे, है ना, उसको भी पूरा हम डिस्कस करने वाले हैं। तो क्वेश्चन यहाँ पे ये है, जब हायर ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर मोनोवैलेंट अगर आपके हायर ऑक्सीडेशन स्टेट की तरफ जब आपका जा रहा है तो वहाँ पे कलर आपको मिलेंगे। क्यों कलर मिलेंगे? कहीं ना कहीं इलेक्ट्रॉन्स आपके अनपेयर्ड होंगे, तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होने की वजह से वहाँ पे आपको कलर दिखने वाला है उन ऑर्बिटल्स के रिस्पेक्ट में, ठीक है। अच्छा, तो जैसे हम बात कर लेते हैं कॉपर को, कॉपर प्लस टू, बताओ बच्चों कन्फ्यूजन क्या होगा आपका, टू कॉमा एट कॉमा यहाँ एटीन था तो सेवनटीन हो जाएगा, हो गया अनपेयर्ड। समझ में आ रहा है, clear. Next A G plus two ले लो, करके देखो इसे, two comma eight comma eighteen comma seventeen, yes. Next बात कर लेते हैं ए यू प्लस थ्री की, तो यहाँ जरा चेक करके देखो, two comma eight comma eighteen comma thirty two comma ये सिक्सटीन हो जाएगा। अभी आपको देखो जो कॉपर की बात कर रहे हैं प्लस टू में, यहाँ पे आपको मिलेगा one three D orbital singly occupied, ठीक है। जरा ए जी प्लस टू की बात कर लो तो ए जी प्लस टू बच्चों मिलता है one four D orbital singly occupied, और ए यू प्लस थ्री की बात कर लोगे तो यहाँ से मिलता है two फाइव डी के अंदर, ठीक है, फाइव डी के अंदर दो ऑर्बिटल्स, फाइव डी के अंदर आपके दो ऑर्बिटल्स कैसे होंगे, अनऑक्यूपाइड होंगे, ठीक है। अच्छा, SILVER, SILVER की प्लस टू की मैं बता चुका हूँ बच्चों, यहाँ पे फोर डी के अंदर सिर्फ एक मिलेगा ऑर्बिटल अनऑक्यूपाइड, और कॉपर के अंदर आपको मिलेगा थ्री डी के अंदर से एक ऑर्बिटल मिलेगा आपको अनऑक्यूपाइड। क्लियर हो गया? यस। इसके बाद हम जो रिस्पॉन्सिबल कलर है उसको भी डिस्कस कर लेते हैं। जैसे कॉपर अगर प्लस टू की स्टेट में है तो इसका बच्चों जो कलर होता है generally it is having the bluish और ग्रीन कलर, ठीक है, generally having the bluish and green colour. Next बात करते हैं, अगर आपका गोल्ड होगा, गोल्ड बच्चों आपके प्लस थ्री के स्टेट में इंपॉर्टेंट रहेगा, वहाँ क्वेश्चन बन सकता है। तो गोल्ड प्लस थ्री में होगा तो फिर बच्चों आपको ये मिलता है येलो, मतलब जो भी सॉल्ट होंगे ना उन सॉल्ट का अगर आपका गोल्ड प्लस थ्री में आ रहा है ऑक्सीडेशन नंबर, तो वो आपको मिलता है जनरली येलो कलर का आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट बात करते हैं इसके मैग्नेटिक बिहेवियर को लेके। नेक्स्ट है बच्चों पॉइंट आपका मैग्नेटिक नेचर। तो मैग्नेटिक नेचर के बारे में बात करते हैं तो इसमें जो इंपॉर्टेंट है आपका SILVER वन ऑक्सीडेशन नंबर क्या plus one, SILVER plus one oxidation number के साथ, gold plus one oxidation number के साथ, ठीक है। ये सब के सब कैसे मैंने बताया था अभी बताओ बेटा, अगर ये मोनोवैलेंट के अंदर होंगे तो सब के सब स्टेबल कन्फिग्रेशन, स्टेबल का मतलब डाया, भाई कोई भी अनपेयर्ड नहीं है तो डाया मैग्नेटिक। इसके बाद देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अगर मैं बात करूं, कॉपर अगर आपका प्लस टू के अंदर है, SILVER प्लस टू के अंदर ले लेते हैं, गोल्ड भी हम लोग ले लेते हैं सपोज प्लस थ्री के अंदर, तो फिर यहाँ पे इसका कलर कैसा होगा, तो फिर ये होंगे बच्चों आपके पैरा मैग्नेटिक, क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स कैसे अनपेयर्ड हो जाते हैं, तो इसलिए बेटा यहाँ पे मिलता है पैरा मैग्नेटिक। इसी के साथ अगर मैं एक क्वेश्चन और ले लेता हूँ, जैसे आपको, अ, ए you plus three के बारे में बात कर ही चुके हैं, अगर ए you plus two वगैरह आएगा तो भी आप क्वेश्चन कर पाओगे। तो यहाँ पे आपको जो, आ, जो हम ये बात करें आपको पैरामैग्नेटिक प्रॉपर्टी में आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे आपके वन और टू आपके ऑर्बिटल्स अनपेयर्ड रहेंगे, तो, आ, वन और टू ऑर्बिटल्स आर अनपेयर्ड, तो that's why ये सब के सब रहते हैं आपके पैरामैग्नेटिक प्रॉपर्टी में। बाकी इसका मैग्नेटिक मोमेंट निकालने को आएगा तो वो भी आप लोग फॉर्मूला आपको पता है, वो आप निकाल सकते हो। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं इनके CHEMICAL PROPERTIES से। PHYSICAL प्रॉपर्टी फिनिश हो गई है। Next point is CHEMICAL PROPERTIES। CHEMICAL PROPERTIES की बात करते हैं तो ये जो मेटल हैं ये किस तरीके से कन्वर्ट होते हैं वो ध्यान दो। सबसे पहले आपको ये COINAGE METAL की फॉर्म में आपको दिखेगा सॉलिड। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको सब्लिमेशन एनर्जी डिफाइन करनी है, तो ये कन्वर्ट हो जाएगा गैसेस, गैसियस एटम की फॉर्म में। Then gaseous atom से जब ये आयंस में चेंज होंगे तो बेटा यहाँ पे क्या आयोनाइजेशन पोटेंशियल आपका डिफाइन होगा। Then ions फिर बच्चों चेंज होंगे आपके हाइड्रेटेड आयंस की फॉर्म में। तो फिर यहाँ से आपको देखने को मिलता है हाइड्रेशन एनर्जी, ठीक है। तो ये पैटर्न आपको ध्यान रखना है। अभी यहाँ से जो हम पैटर्न की बात करेंगे, टोटल जो एनर्जी, हम जो जैसे हम बात कर रहे हैं स्टेबिलिटी के बारे में, तो टोटल आपका जो एनर्जी का एडिशन होता है sublimation energy plus ionization potential value plus आपका हाइड्रेशन एनर्जी वैल्यू। तो यहाँ से कुछ बेसिक टर्म निकल के आते हैं, वो मैं डिस्कस करूँगा, ध्यान से सुनना। जब मैं बात करता हूँ कि इन पर्टिकुलर COINAGE METALS के लिए तो हीट ऑफ सब्लिमेशन वो बहुत हाई होती है, क्योंकि आपके मेटल्स इलेक्ट्रॉन्स आसानी से बाहर रिलीज करेंगे नहीं, तो उस केस में ये सॉलिड से गैस की फेज में चेंज होने के लिए काफ़ी डिफिकल्टी होती है। तो ध्यान रखना कि आपकी COINAGE METALS के लिए जो हीट ऑफ सब्लिमेशन की वैल्यू होती है वो बहुत हाई होती है। As well as ionization potential भी हम लोगों ने पढ़ी थी फिजिकल के अंदर प्रॉपर्टी में, तो आयोनाइजेशन पोटेंशियल की वैल्यू भी इसकी बहुत हाई होती है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं <clears throat> COINAGE METAL के अंदर ये सब्लिमेशन एंड पोटेंशियल एनर्जी दोनों आपका हाई है, तो COINAGE METALS that's why आपके बहुत लेस रिएक्टिव रिएक्टिविटी में रहते हैं। तो ध्यान देना, रीजन कभी आपको लिखना है तो रीजन क्या बेटा बोलना है, सब्लिमेशन एनर्जी की वैल्यू बहुत हाई रहेगी यहाँ पे, as well as ionization energy की वैल्यू भी बहुत हाई है। तो उस केस में ये जो आपके एलिमेंट्स हैं, जो मेटल्स हैं, उनकी जो केमिकल एक्टिविटी है वो आपकी बहुत लेस रहेगी, रिएक्टिविटी काफ़ी लेस रहेगी। तो जब हम बात करते हैं कॉपर से गोल्ड की तरफ, तो कॉपर से गोल्ड की तरफ अगर आप जा रहे हो तो आपकी जो रिएक्टिविटी है, जो एक्टिविटी है, वो वैल्यू क्या करेगी आपकी डिक्रीज के। बट कीप इन माइंड, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, sublimation energy is the answer and ionization potential is the answer. ये आपको यहाँ पे बिल्कुल ध्यान रखना है। इसके बाद बात करते हैं कुछ और प्रॉपर्टीज पे करने जा रहे हैं, एक्शन ऑफ एयर, ठीक है। तो एक पहले तो आपको मैं ये बताऊँ कि यहाँ पे, आ, जो एयर के साथ रिएक्शन किस तरीके से परफॉर्म होगी, as well as affinity for oxygen क्या होगी COINAGE METALS की। तो पहले एयर की बात कर लेते हैं। तो आपको पता है कि जो आपका गोल्ड एंड silver, ठीक है, गोल्ड एंड silver को लेकर बात करते हैं तो एयर से बच्चों यहाँ पे इसके साथ कोई भी रिएक्शन परफॉर्म नहीं होती है। तो हम जनरली बोल सकते हैं gold and silver are not affected by air. लेकिन जो हम कॉपर की बात करते हैं तो कॉपर बच्चों आपके एयर से अफेक्ट होगा, रिएक्शन परफॉर्म करेगा और करने के बाद ये बच्चों फॉर्म करता है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये कन्वर्ट हो जाता है बच्चों आपका ग्रेस ग्रीन फिल्म, ठीक है, ग्रेस ग्रीन फिल्म में आपको कन्वर्ट करते हुए दिखता है, ठीक है। और ये जो आपकी फॉर्म है ये आपकी कार्बोनेट फॉर्म है। कौन सी है बेटा? कार्बोनेट फॉर्म आपके यहाँ पे होती है जनरेट, और उसका जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला हो जाता है कॉपर का वो रहता है C U C O three dot C U O H twice.
जो हम लोग, हम लोगों ने पढ़ा था रस्टिंग पढ़ा था, याद होगा बेटा, कोरोजन पढ़ा था, रस्टिंग पढ़ा था। तो कोरोजन के अंदर हम कॉपर को भी रिपेंड करते हैं। आपने देखा होगा घर के अंदर अगर कहीं भी कॉपर अगर आपका रखा हुआ है तो अगर एयर के कॉन्टैक्ट में आएगा तो बच्चों वहाँ पे आपने देखोगे ये जो लेयर है, ये, ये आपको grease green colour, green colour की आपको हल्की सी फिल्म मिलती है, लेयर मिलती है। वो फिल्म बच्चों की ऐसी आपकी काफ़ी हार्ड होती है, वो कार्बोनेट आपकी लेयर होती है, जहाँ पे इस तरीके से आपको ये कंपाउंड देखने को मिलता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, next point is the affinity, ठीक है, affinity for the oxygen. Oxygen के साथ किस तरीके से ये अपने <clears throat> एक्सेप्टेंस को होल्ड करता है वो समझना ज़रूरी है। तो ऑक्सीजन के साथ जो एफिनिटी है वो आपकी कॉपर की सबसे अधिक होती है, और फिर आप नीचे मूव करोगे तो आपको SILVER मिलेगा, और फिर नेक्स्ट आपको GOLD मिलेगा। तो SILVER से अगर आप GOLD की तरफ मूव कर रहे हो तो जो एफिनिटी की वैल्यू है फॉर द ऑक्सीजन एटम वो बच्चों क्या करती है आपकी डिक्रीज करते हैं। सबसे हाईएस्ट बच्चों किसमें होगी, आपके कॉपर के साथ होगी, और सबसे कम होगी आपकी GOLD के साथ होगी, ठीक है, एफिनिटी वैल्यू क्लियर हो गया। अच्छा, इसके बाद अब मैं रिएक्शन की जरा बात कर लेता हूँ। तो कॉपर के साथ जब ऑक्सीजन आएगा तो बताओ बच्चों क्या फॉर्म करेगा, ठीक है। तो जो कॉपर के साथ अगर ऑक्सीजन कंबाइन करेगा तो कंबाइन करने पे यहाँ पे थोड़ी हीट आपको देनी पड़ती है, तो फिर बच्चों यहाँ से फॉर्म करता है कॉपर ऑक्साइड, ठीक है। कॉपर ऑक्साइड का यहाँ से करेगा ये आपका फॉर्मेशन, जहाँ पे हम देख सकते हैं सी यू ओ, ठीक है, कॉपर ऑक्साइड आपका यहाँ से फॉर्म हो जाएगा। फिर अगर यहाँ से कॉपर ऑक्साइड को अगर आप स्ट्रांगली हीट कर देते हो तो फिर यहाँ से बच्चों रिड्यूस होकर ये कन्वर्ट होता है बेटा क्यूप्रस के अंदर, ठीक है। तो फिर ये क्यूप्रस ऑक्साइड के अंदर आपका चेंज होगा, मतलब क्यूप्रस ऑक्साइड के अंदर आपका ये रिड्यूस हो जाता है, ठीक है, रिड्यूस आपका हो जाएगा। बट SILVER और GOLD का ऐसा नहीं होता है, वहाँ पे काफ़ी आपको हीट देनी पड़ती है, अराउंड आपका 300 से लेके 400 डिग्री सेल्सियस। अगर इतनी आप हीट रखोगे वहाँ पे तो फिर आपका SILVER और GOLD ये दोनों के दोनों आपके ऑक्सीजन से रिएक्शन कर जाते हैं और इनके रेस्पेक्टिव ऑक्साइड फॉर्म कर लेते हैं। बट ऐसा ध्यान आपको रखना नहीं है क्योंकि यहाँ पे रिएक्शन इसके ऐसे इस तरीके से बनते नहीं हैं। अब हम बात करने वाले हैं कि चलो जो क्वेश्चन आपका बनेगा वो ध्यान देना। <clears throat> अगर मैं यहाँ पे ब्रेकडाउन की बात करता हूँ, जैसे हमारे पास सपोज मान लेते हैं, आ, SILVER का ए जी टू ओ, अगर ये प्रेजेंट है, अगर इसको आपको हीट करना है, ब्रेक करना है, तो आपको मैंने 300 डिग्री सेल्सियस आपको चाहिए, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा SILVER प्लस आपको मिलेगा ऑक्सीजन, ठीक है, प्लस वन से जीरो में जा रहा है आपका। यहाँ पे ऑक्सीडेशन नंबर की बात करेंगे तो ए जी आपका plus one, two A G plus two, plus two आपका यहाँ पे जीरो में। नेक्स्ट बात करेंगे तो GOLD को लेके तो ए यू टू ओ, तो यहाँ भी आपका टेम्परेचर आपका लगभग इतनी ही रहेगा 300 के अराउंड, तो यहाँ पे आपको मिलेगा GOLD प्लस आपको मिलेगा ऑक्सीजन, ठीक है, बड़ा इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन आपको ये ध्यान रखना है। लेकिन हम जब बात करते हैं सी यू टू ओ की, तो सी यू टू ओ को हम आसानी से ब्रेक नहीं कर सकते हैं, इसके लिए काफ़ी आपको हीट चाहिए, बिकॉज आपको पता है कि ये जो ऊपर का कंपाउंड है सी यू टू ओ, इसकी स्टेबिलिटी काफ़ी अधिक होती है as compare to SILVER A G two O and A U two O, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं वाटर मॉलिक्यूल्स के साथ, तो ध्यान देना जब हम वाटर मॉलिक्यूल्स की बात करेंगे तो जनरली COINAGE METALS आपके वाटर मॉलिक्यूल रिएक्शन नहीं करते हैं, चाहे स्टीम हो, हॉट वाटर हो, चाहे आपका कोल्ड वाटर हो, ये जनरली रिएक्शन नहीं करते हैं। लेकिन एक जो आपका एलिमेंट है कॉपर, इसकी रिएक्टिविटी थोड़ी हाई होती है as compare to silver and gold. तो कॉपर आपका जो होगा वो रेड हॉट, ठीक है, अगर इसके साथ अगर आप पास कराओगे वाटर मॉलिक्यूल्स ऑब्वियसली स्टीम, तो फिर उस केस में आंसर बनता है सी यू ओ बनेगा ऑक्साइड प्लस आपकी एच टू गैस करता है ये रिलीज। तो इस रिएक्शन को आपको ध्यान रखना है। इसके बाद बात करते हैं हम लोग सल्फर को लेके, रिएक्शन विद सल्फर वो किस तरीके से प्रोसीड होगी। ओके, नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। तो जहाँ पे हम बात कर रहे थे कॉपर एंड silver को सल्फर के साथ, तो जब हम स-, यहाँ पे हम लोग और जब डिस्कस करते हैं तो आपको पता है silver का सल्फाइड एंड कॉपर का सल्फाइड, ठीक है, ये आपको आसानी से देखने को मिलता है, बट आपके गोल्ड का सल्फाइड नहीं मिलता है। तो सल्फर कॉपर और silver से आसानी से कंबाइन कर जाता है और सल्फाइड का फॉर्मेशन करता है, लेकिन गोल्ड के साथ ऐसा आपको देखने को नहीं मिलेगा। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे हेलोजेंस के साथ, ठीक है, तो हेलोजेंस के साथ ये किस तरीके से रिएक्शंस को परफॉर्म करते हैं, ठीक है, ध्यान देना। जब हेलोजेंस की हम लोग बात करेंगे तो जो हमारे COINAGE METALS हैं, है ना, वो आपके हेलोजेंस के साथ आसानी से रिएक्शन परफॉर्म कर लेते हैं। जो हम कॉपर के बारे में बात करें, जनरली रूम टेम्परेचर पे ही कर जाते हैं, because आपके हेलोजेंस की एक्टिविटी काफ़ी हाई होती है। तो कॉपर हम react with, uh, react with like halogen, X two हम ले लेते हैं यहाँ पे, it is a halogen di, आपके डाइवेलेंट कंपाउंड है, तो यहाँ से आपको मिलेगा सी यू एक्स टू, ठीक है, सी you C L two वगैरह होता है, वो रूम टेम्परेचर पे देखने को आपको मिल जाता है। लेकिन silver के बारे में बात करते हैं तो silver भी आपका रिएक्शन परफॉर्म करता है, लेकिन स्लोली करता है। और बाकी गोल्ड के बारे में बात करते हैं तो गोल्ड भी आपका रिएक्शन करता है आपके, आ, इनके साथ, हेलोजन के साथ। तो गोल्ड की रिएक्शन देख सकते हैं, two moles of gold participate कर with three moles of X two, तो यहाँ से ये बनाता है ए यू एक्स थ्री, ठीक है। तो मतलब हेलोजन्स के साथ, because halogens की एक्टिविटी काफ़ी हाई है, जिसकी वजह से आपका अगर थोड़ा टेम्परेचर सप्लाई करोगे तो रिएक्शन थोड़ी आपकी जो रेट होगा वो काफ़ी तेज़ी से इंक्रीज कर जाएगा। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं एसिड्स के साथ। अगर आपके ये मेटल्स हैं, COINAGE METALS, यहाँ पे कॉपर, silver, gold, ये एसिड के साथ रिएक्शन परफॉर्म, आ, करते हैं, बट करने के साथ साथ ये कभी भी आपकी हाइड्रोजन गैस रिलीज नहीं करते हैं। जैसे बाकी मेटल्स के बारे में बात करते हैं वो एच टू गैस रिलीज करते हैं, तो ये एच टू गैस मतलब हाइड्रोजन गैस को रिलीज नहीं करते हैं। क्लियर है? अच्छा, वैसे बाबा आप वैसे भी आपको पता है कि, आ, हमारे जो हाइड्रोजन जो इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज है, ठीक है, हाइड-, उसके अंदर आपको पता है हाइड्रोजन हमारे रेफरेंस पॉइंट है, ठीक है। तो हाइड्रोजन से जो नीचे के आपके इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में मिलते हैं वो आपके एच टू गैस को रिलीज नहीं करते हैं, ठीक है। जैसे हम, आ, कॉपर को अगर रिएक्शन करानी है तो कॉपर को आप लेके आओ hot and concentrated एच सी एल के साथ या फिर आप H two S O four के साथ, ठीक है। तो यहाँ से आपको जो अगर आप आंसर बनाओगे तो कॉपर के साथ एच टू एस ओ फोर अगर आप लेके आओगे, अगर एच सी एल लेके आओगे तो आंसर क्या मिलेगा, सी you C L two मिलेगा। बट ध्यान देना कि यहाँ पे जो भी रिएक्शन होगी बच्चों बेटा वो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में होगी, है ना, एक्सेस सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन। अगर आपका एच टू एस ओ फोर हुआ तो फिर मिलेगा C U S O four. In both cases यहाँ पे एच टू गैस रिलीज ना होकर यहाँ पे वाटर मॉलिक्यूल्स आपका होता है रिलीज, ठीक है। जनरली क्या होता है कि आपका रिएक्शन करेगा मेटल तो एच टू गैस रिलीज करता है, बट कॉपर और ये जो आपके बाकी एलिमेंट हैं वो इस तरीके से यहाँ पे आपके, आ, हाइड्रोजन गैस रिलीज ना करके ये आपके वाटर मॉलिक्यूल्स को रिलीज करते हैं। क्लियर हो गया। इसी तरीके से आपके जो कॉपर SILVER हैं और जो भी आपके स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं like, आ, कॉन्सेंट्रेट एच एन ओ थ्री हो गया, एच टू एस ओ फोर हो गया, उन सबके साथ आसानी से सॉल्युबिलिटी को डिफाइन करते हैं। तो कुछ रिएक्शंस को हम लोग देखेंगे तो आपको और बेटर आइडिया यहाँ पे हो जाएगा। रिएक्शंस को यहाँ पे देखो, सबसे पहले मैं बात कर रहा हूँ कि हमारे पास concentrated H two S O four है, ठीक है, concentrated H two S O four है। ये बेटा आपको पता है डिसोशिएट होता है आपके वाटर मॉलिक्यूल्स में प्लस एस ओ टू में, जब ये आपका ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरीके से बिहेव करेगा, नेसेंट ऑक्सीजन को रिलीज करेगा। फिर जब कॉपर के साथ मैं अगर रिएक्शन करा रहा हूँ concentrated H two S O four के साथ, तो पहले तो आप एच टू एस ओ फोर को समझ लो ये किस तरीके से आपका डिसोशिएट हुआ, नेसेंट ऑक्सीजन को रिलीज किया है, है ना। अभी यही जो नेसेंट ऑक्सीजन है वो बच्चों रिएक्ट करेगा आपके कॉपर के साथ, रिएक्ट विद कॉपर, तो इसको बच्चों चेंज करेगा आपके कॉपर सल्फेट में, प्लस आपका यहाँ से फॉर्म करेगा वाटर मॉलिक्यूल्स। तो this is a complete chemical reaction. तो यहाँ से अगर आप देखोगे तो जो टर्म कैंसिल उसको हम कैंसिल करेंगे, बाकी बेटा नेसेंट ऑक्सीजन से नेसेंट ऑक्सीजन कैंसिल हो गया, बाकी यहाँ से आपको कॉपर मिलेगा plus two moles of H two S O four, और यहाँ मिल जाएगा आपको C U S O four salt plus ऊपर से आपको एस ओ टू गैस और टू वाटर मॉलिक्यूल्स यहाँ से आपको दिखेंगे। इसके साथ मैं नेक्स्ट SILVER के साथ बात करता हूँ, ध्यान दो। अगर H two S O four होगा कॉन्सेंट्रेटेड तो ये बेटा सेम प्रोसेस वाटर मॉलिक्यूल्स, ये कॉन्सेप्ट है बच्चों, पहले समझो एच टू एस ओ फोर के बारे में, डायरेक्ट रिएक्शन को रटना नहीं है आपको, ठीक है, नेसेंट ऑक्सीजन। सेकेंड स्टेप में आपका क्या होगा, SILVER पार्टिसिपेट में बैलेंसिंग को लेकर बात कर रहा हूँ, H two S O four plus आपका नेसेंट ऑक्सीजन, तो यहाँ से आपको आंसर मिल जाएगा salt A G two S O four, oxidation हो जाएगा बिल्कुल, और प्लस आपको मिलेगा यहाँ से वाटर मॉलिक्यूल्स, ठीक है। यहाँ से हम, अ, बात करेंगे तो जो टर्म कैंसिल है nascent oxygen nascent oxygen cancel हो जाएगा, बाकी आपको मिल जाएगा two A G plus two moles of H two S O four, और यहाँ से मिलेगा आपको एक salt A G two S O four, इसलिए आपको मैंने SILVER में दो का मल्टीप्लाई किया था कॉफिशिएंट में, प्लस आपको ऊपर से एस ओ टू गैस और टू आपको वाटर मॉलिक्यूल्स, ये मिलेगा आपको यहाँ पे आंसर। इसके साथ नेक्स्ट रिएक्शन की तरफ हम लोग बात करेंगे, ध्यान दो। नेक्स्ट अगर बच्चों मैं बात करूँ कॉपर के साथ, तो कॉपर के साथ अगर आपका एच एन ओ थ्री है, वो भी आपका कॉन्सेंट्रेटेड एच एन ओ थ्री। तो अपनी सॉल्युबिलिटी को बिल्कुल डिफाइन करता है कॉपर, ठीक है, एच एन ओ थ्री के साथ, वो भी कॉन्सेंट्रेटेड। तो आंसर क्या बनेगा वो समझो ध्यान से। तो सबसे पहले क्या होगा कि आपका टू मोल्स ऑफ जो एच एन ओ थ्री है कॉन्सेंट्रेटेड, ये बच्चों कन्वर्ट किसमें होता है, मैं पहले डिस्कस किया नाइट्रोजन फैमिली के अंदर, याद करो एच टू के अंदर two moles of N O two के अंदर प्लस आपका नेसेंट ऑक्सीजन, पहली स्टेप हो गई। सेकेंड स्टेप देखो, कॉपर के साथ आपका फिर से two moles of H N O three and nascent oxygen, तो यहाँ से आपको आंसर मिलेगा C U N O three twice plus आपको मिलेगा वाटर मॉलिक्यूल्स। जरा इसको हम लोग सॉल्व करते हैं तो नेसेंट और नेसेंट ऑक्सीजन कैंसिल हो गया, यहाँ से मिलेगा आपको copper plus two N two, answer is four moles of H N O three, reactant हो गए। और इधर से आपको मिलेगा C U N O three twice, एक सॉल्ट ये हो गया, प्लस ऊपर से मिलेगा two moles of N O two gas, और यहाँ से आपको मिलेगा answer water molecules. This is a complete chemical reaction on copper react with concentrated H N O three. Next silver के साथ बात कर लेते हैं। तो देखो सबसे पहले तो वही होगा आपका एच एन ओ थ्री जो कॉन्सेंट्रेटेड है वो कन्वर्ट होगा आपके वाटर मॉलिक्यूल्स में, plus two moles of N O two में, प्लस आपका नेसेंट ऑक्सीजन। तो SILVER लेके आते हैं, तो SILVER बच्चों यहाँ पे आपके टू मोल्स होंगे, when react with two moles of H N O three, ये आपके टू मोल्स रहेंगे यहाँ पे, तो प्लस नेसेंट ऑक्सीजन। तो यहाँ से आपको आंसर क्या मिलेगा, यहाँ से मिलेगा two moles of A G N O three plus आपको वाटर मॉलिक्यूल्स। अब इसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं, ये इससे आपका कैंसिल हो गया, तो यहाँ से मिलेगा two moles of silver plus four moles of H N O three, ये कन्वर्ट होकर आपको मिल जाएगा two moles of A G N O three plus two moles of N O two gas, और आपको मिलेगा वाटर मॉलिक्यूल्स, वो भी आपको टू मोल्स। ठीक है, यहाँ पे हम, आ, ऊपर भी आपको देखो एक वाटर ये है, एक वाटर है, इसलिए आपको टू मोल्स आपको वाटर देखने को मिलेगा। ये केमिकल रिएक्शंस हो गई हैं। इसके बाद SILVER के बाद बच्चों हम बात करने वाले हैं कॉपर के साथ, तो ध्यान दो, तो एच एन ओ थ्री, ठीक है, यहाँ पे हम ले लेते हैं एच एन ओ थ्री डाइल्यूट। ध्यान दो, अगर एच एन ओ थ्री आपका डाइल्यूट होगा तो डिसोशिएट कैसे करता है, अगर कॉन्सेंट्रेटेड होगा तो एन ओ टू जाएगा, अगर डाइल्यूट वाला केस होगा तो यहाँ पे भी आपको टू मोल्स लेने पड़ेंगे, और ये बच्चों कन्वर्ट होता है आपके वाटर मॉलिक्यूल्स में if it is dilute, if it is dilute, ध्यान देना। तो यहाँ से मिलेगा आपको वाटर मॉलिक्यूल्स प्लस आपको एन ओ टू ना मिलके टू मोल्स ऑफ एन ओ मिलेगा, प्लस मिलेगा three moles of nascent oxygen. तो अब रिएक्शन आप करा सकते हो। तो कॉपर के साथ जब मैं देखो, कॉपर के साथ जब मैं यूज कर रहा था कॉन्सेंट्रेटेड एच एन ओ थ्री, तो फिर आपको वहाँ पे आंसर मिला था N O two and one nascent oxygen. जब आपका डाइल्यूट वाला केस होगा तो फिर यहाँ पे आपको एन ओ मिलेगा two moles, three moles nascent oxygen, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। कॉपर के साथ फिर आपका आ जाएगा two moles of dilute H N O three when react with three moles of nascent oxygen, क्योंकि कैंसिल करने पड़ेंगे, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा C U N O three, बाद में आप मल्टीप्लाई भी करके कर सकते हो इसको बैलेंस, प्लस आपका वाटर मॉलिक्यूल्स, और यहाँ से ये नेसेंट ऑक्सीजन इससे कैंसिल हो जाएंगे, बाकी रिजल्टेंट आपको आंसर मिलेगा। तो यहाँ पे आपका ये टोटल थ्री मोल्स का मल्टीप्लाई हो जाएगा इस तरीके से, ऊपर थ्री नेसेंट ऑक्सीजन है ना इसलिए, तो इसको आप ऐसा करो, इसको आप वन ले लो अभी थोड़ी देर के लिए, वन तो वन लेने से आपका थ्री हो जाएगा, ऊपर से कैंसिल भी हो जाएगा फिर ये, तो थ्री मोल्स ऑफ कॉपर यहाँ से मिल जाएगा, प्लस एट मोल्स हो जाएगा एच एन ओ थ्री, क्योंकि थ्री इंटू टू सिक्स ऊपर से दो तो आपके एट हो जाएंगे, और, अ, यहाँ से आपको मिल जाएगा resultant three moles of C U N O three twice plus आपका two moles of N O plus four moles of water molecules, ठीक है, ये आपको मिल गया यहाँ से आंसर। नेक्स्ट जरा बात करते हैं, ध्यान दो बच्चों, डाइल्यूट और कॉन्सेंट्रेटेड एच एन ओ थ्री को लेकर डायरेक्ट आंसर रटने को बोले जाते हैं कि वहाँ से एन ओ याद कर लो, वहाँ से एन ओ टू याद रखो, लेकिन ध्यान दो कि ये प्रोसेस किस तरीके से कैरी ऑन हो रहा है, ये स्टेप इंपॉर्टेंट है, इसलिए कॉन्सेप्ट को मैं बता रहा हूँ। इसके बाद अगर मैं आपसे बात करूँ silver के साथ क्या आंसर बनेगा, तो आप मुझे I hope बता पाओगे। तो अगर आपका डाइल्यूट एच एन ओ थ्री होगा तो आपका डाइल्यूट एच एन ओ थ्री होगा तो इसकी टू मोल्स हैं, और इफ इट इज़ डाइल्यूट तो कॉन्सेंट्रेटेड की बात तो हम लोग पहले ही कर चुके हैं, तो यहाँ से आपको वही मिलेगा, वाटर मॉलिक्यूल्स मिलेगा और two moles of N O मिलेगा plus three moles of nascent oxygen मिलेंगे। और यहाँ से आपका जब silver की बात करेंगे, two moles of silver react with dilute H N O three two moles and nascent oxygen, आप वन मोल थ्री का मल्टीप्लाई कर देंगे पूरे में तो ये बैलेंस हो जाएगा, मिलेगा two moles of A G N O three plus आपका वाटर मॉलिक्यूल्स। टोटल रिएक्शन के अंदर आप थ्री का मल्टीप्लाई कर दो तो थ्री नेसेंट ऑक्सीजन से थ्री नेसेंट ऑक्सीजन फिर कैंसिल हो जाएंगे, तो आपको रिजल्टेंट जो आंसर मिलेगा वो आपको मिल जाएगा यहाँ से कितना, तीन दूनी छः दो, हम्म, टोटल silver कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा ना, six moles of silver plus eight moles of H N O three, और यहाँ से आपका हो जाएगा six moles of A G N O three plus two moles of N O, ये ऊपर से, और प्लस आपको मिलेगा फोर मोल्स ऑफ वाटर, एक ऊपर से तीन नीचे से, फोर मोल्स ऑफ वाटर। अगर आप चाह रहे हो यहाँ से तो इसको और कॉमन नहीं कर सकते हो, यहाँ से दो का डिवाइड कर दो सब में, तो ये सिक्स से ये थ्री हो जाएगा, ये आपका फोर हो जाएगा, ये थ्री मोल्स हो जाएगा, ये आपका वन मोल हो जाएगा, ये आपका टू मोल हो जाएगा, है ना। इस तरीके से भी आपको देखने को मिल जाएगा। ये रिएक्शन आपके लिए इंपॉर्टेंट थी, ठीक है। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करना चाह रहे हैं गोल्ड के बारे में। तो गोल्ड आपका जो है वो बच्चों एक्वा रेजिया के अंदर, एक्वा रेजिया, एक्वा रेजिया के अंदर बच्चों जो गोल्ड होता है वो आपका डिजोल्व हो जाता है आसानी से, ठीक है। तो पहले एक्वा रेजिया देख लो आपका है क्या, एच एन ओ थ्री के साथ three moles of H C L, यहाँ पे H N O three one moles, ये आपका थ्री मोल्स, इस रेशियो में रहेगा। कॉम्बिनेशन कर देंगे, both are concentrated, highly concentrated, दोनों को मिक्स करेंगे तो यहाँ से बच्चों बनता है एक तो compound N O C L plus two moles of water plus Two moles of chlorine. इसको अगर आप बैलेंस करोगे तो यहाँ पे इस तरीके से कर सकते हैं हम थ्री का मल्टीप्लाई, ठीक है, क्योंकि हम रिएक्शन करा रहे हैं गोल्ड के साथ। तो जो गोल्ड होगा that react with nascent chlorine, तो यहाँ से आपका क्या होगा, थ्री मोल्स ऑफ क्लोरीन यहाँ से रिएक्शन परफॉर्म करेगा, तो यहाँ से बन जाता है A U C L three. आपको बैलेंस करना है तो यहाँ पे ऊपर टू का मल्टीप्लाई, तो यहाँ पे थ्री का मल्टीप्लाई, टू का मल्टीप्लाई हो जाएगा। नेक्स्ट फिर आपका जो A U C L three है it is further react with H C L, तो फिर यहाँ से ये आपका आंसर बनाता है H A U C L four, और इसमें आपको करना पड़ेगा टू का मल्टीप्लाई बैलेंसिंग के लिए। इस जो एसिड मिला है, ये एसिड है, इसका नाम आपका रहता है chloro auric acid. Chloro auric acid पर जाकर रिएक्शन आपकी स्टॉप हो जाएगी, और इसको हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे फाइनलाइज करेंगे तो मिलेगा two mole, moles of gold plus three moles of H N O three और प्लस इलेवन आपके एच सी एल हो जाएंगे। तो यहाँ से मिलेगा आपको two moles of H A U C L four chloro auric acid plus आपको मिलेगा three moles of N O C L plus six moles of water. तो this is the final product. इस तरीके से आपका फॉर्म हो गया। नेक्स्ट हम बात करेंगे रिएक्शन को लेके, गोल्ड को ही लेके बात कर रहे हैं। तो देखो इसको हम ऐसे भी कर सकते हैं कि अगर H N O three first, uh, react with three moles of H C L, तो यहाँ से आपको ये भी मिलता है N O plus two moles of water plus three moles of nascent chlorine, ठीक है। तो गोल्ड प्लस एच सी एल के साथ थ्री नेसेंट क्लोरीन, तो यहाँ से मिल जाएगा H A U C L four, ठीक है। ये भी रिएक्शन आपकी रहेगी, तो यहाँ से आपको मिलेगा ऊपर से gold plus H N O three plus आपके हो जाएंगे कितने, फोर मोल्स, थ्री और वन आपका फोर, तो four moles of H C L, यहाँ से मिलेगा H A U C L four plus N O plus two moles of water, ठीक है। ये भी आपको रिएक्शन को ध्यान रखना है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे, आ, इसमें कुछ आपके जो कंपाउंड रहते हैं, तो कंपाउंड में सबसे पहले हम बात करते हैं ऑक्साइड्स के बारे में, ठीक है। तो ऑक्साइड्स के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको जो टाइप जनरली जो जनरल केस मिलता है वो मिलता है एम टू ओ टाइप। जो हमारे, आ, COINAGE METALS हैं, COINAGE METALS में जो ऑक्साइड मिलता है वो आपको एम टू ओ टाइप मिलता है, और इन ऑक्साइड का जो नेचर है वो आपका रहता है वीक बेस, मतलब वीकली बेसिक नेचर ये डिफाइन करते हैं, ठीक है। अच्छा, इसके बाद आपको पता है इन सब में से मोस्ट बेसिक कौन सा हो जाएगा, तो आपका A G two O, A G two O आपका रहता है मोस्ट बेसिक, ठीक है। अच्छा, इसके बाद और ये आपको सब वाटर मॉलिक्यूल्स में इंसॉल्युबल रहते हैं।
और इसके बाद सी यू ओ बात करते हैं तो ये भी आपके बेसिक नेचर को ही शो करेगा, ठीक है। और next is A U two O three की बात कर लेते हैं तो ये शो करता है एसिडिक नेचर को, ठीक है। ये एसिडिक नेचर को आपका एसिड का फॉर्मेशन करता है, तो स्ट्रॉन्ग एल्कलीज अगर लेके आओगे तो A U two O three आपका डिजोल्व कर जाता है। तो इसमें एक रिएक्शन इसकी रहती है इस तरीके से कि अगर आप सी यू ओ के साथ अगर आप एसिड लेके आओगे H two S O four, because ये बेसिक नेचर को शो करेगा तो एसिड बेस रिएक्शन कराएगा तो मिलेगा सॉल्ट, कॉपर सल्फेट मिल जाएगा, बाकी आपको मिल जाएगा वाटर मॉलिक्यूल्स। इसी तरीके से अगर आप A U two O three because ये एसिडिक नेचर को होल्ड कर रहा है तो इसको प्रूव करने के लिए हम यहाँ पे स्ट्रॉन्ग अल्कली लेके आते हैं लाइक एन ए ओ एच, ठीक है, एन ए ओ एच, तो फिर ये आंसर देता है बेटा सोडियम ऑरेट का। सॉल्ट मतलब N A A U O two, this is a sodium aurate, sodium aurate का फॉर्मेशन करेगा प्लस आपको मिलेगा वाटर मॉलिक्यूल्स। क्लियर हो गया। तो जनरली हम बात करते हैं कि अगर आप टेम्परेचर सप्लाई करते हो तो SILVER और गोल्ड के जो ऑक्साइड्स हैं वो आपके रहते हैं अनस्टेबल, ठीक है। तो इसी की वजह से बेटा हम लोग क्या कर सकते हैं, ये ईजिली आपके रिड्यूस हो जाते हैं, जिसकी वजह से हम इसको रिड्यूसिंग एजेंट के तरीके से इसको हम यूज कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं हैलाइड्स की तरफ, ठीक है। तो इसके जो हैलाइड्स होते हैं कॉपर के, SILVER के, गोल्ड के, वो आपके इंसॉल्युबल होते हैं अगर वो मोनोटॉमिक स्टेट में होते हैं। जैसे आपका सी यू प्लस वन हो गया, जैसे ए जी प्लस वन हो गया, है ना, गोल्ड आपका प्लस वन हो गया, ये सब के सब क्या होते हैं आपके वाटर मॉलिक्यूल्स के साथ कैसे होते हैं आपके इनसॉल्युबल होते हैं, बट एक कंपाउंड को छोड़ के ए जी एफ को छोड़ के, ए जी एफ जो होता है because fluorine highest electronegativity होती है, पोलरिटी काफ़ी ज़्यादा हो जाती है, तो फिर ये आपका जो ए जी एफ है वो वाटर मॉलिक्यूल्स में कैसा सो आपका सॉल्युबल हो जाता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं, एक कंपाउंड और रहेगा आपका ए जी सी एल को लेके, ध्यान देना। तो ए जी सी एल जो रहेगा वो आपकी सॉल्युबिलिटी को रिप्रेजेंट करता है अमोनिया सॉल्यूशन के साथ, ठीक है। अमोनिया सॉल्यूशन के साथ ये क्या करता है, अपनी सॉल्युबिलिटी को रिप्रेजेंट करता है। और ए जी बी आर, ठीक है, ए जी बी आर हो गया, ए जी आई हो गया, तो ये सब के सब कैसे होते हैं, अमोनिया के साथ होते हैं इनसॉल्युबल। बट ए जी सी एल कैसा होता है आपका सॉल्युबल। यहाँ पे इसकी रिएक्शन की बात कर लेते हैं कि A G C L when react with, uh, two moles of N H four O H, तो यहाँ से आपको आंसर मिल जाता है A G N H three twice, ये सॉल्युबल कंपाउंड ना, दिस इज सॉल्युबल, ये सॉल्युबल कंपाउंड कॉम्प्लेक्स आपको मिल जाएगा, plus two moles of water देखने को आपको यहाँ से मिलेंगे। क्लियर है। अच्छा, इसके बाद नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं इनके ऑक्सी एसिड्स के बारे में। तो ध्यान दो, जो कॉपर आपके स्टेबल ऑक्सी एसिड्स को फॉर्म करता है वो डाईवैलेंट इन नेचर होते हैं, ठीक है। व्हाइट कलर, अ, के बारे में भी ये डिपेंड करता है, मतलब मोनोवैलेंट स्टेट में। लेकिन जो गोल्ड है वो कभी भी आपके ऑक्सी, ऑक्सी सॉल्ट्स का फॉर्मेशन नहीं करता है। बाकी SILVER और आपका जो SILVER और जो आपका कॉपर है वो आपका फॉर्म करता है ऑक्सी एसिड्स, और डिका और हीट करने वो डिकम्पोज करते हैं। जैसे मैं कुछ ऑक्सी एसिड्स की बात करूँ तो ऑक्सी सॉल्ट्स के बारे में, तो C U C O three copper carbonate ले लो, इसको अगर आप हीट करोगे तो क्या प्रोड्यूस करेगा, कॉपर ऑक्साइड प्लस आपका सी ओ टू गैस।
नेक्स्ट अगर बात करते हैं तो A G two C O three, तो यहाँ से बच्चों मिलता है two moles of silver on heating, decompose करता है, प्लस आपकी carbonate C O two gas plus आपका half moles of O two. इसी तरीके से अगर आपका कॉपर की बात करें तो C U N O three twice, तो यहाँ पे आपको हीट करने से मिलेगा कॉपर का oxide plus two moles of N O two plus आपको मिलेगा half moles of oxygen gas. इसी तरीके से हम बात करते हैं सिल्वर नाइट्रेट की, ए जी एन ओ थ्री की, तो ये डिकम्पोज करने बच्चों मिल जाता है यहाँ से आपका silver plus two moles of N O two gas plus आपको मिलता है half moles of O two. इसी तरीके से हम बात करते हैं कॉपर सल्फेट को लेके, तो कॉपर सल्फेट को अगर हम हीट करते हैं तो यहाँ से मिलता है कॉपर ऑक्साइड प्लस आपका सल्फेट तो एस ओ टू गैस जाएगी प्लस आपका half moles of O two. Next बात करते हैं तो A G two S O four, अगर इसको आप हीट करते हो तो फिर आंसर आपको क्या मिलेगा, सिल्वर आपको मिल जाएगा प्लस एस ओ टू, आपका रिड्यूस हो जाएगा ना silver, S O two plus आपको मिलेगी ऑक्सीजन गैस, ठीक है। तो ये यहाँ पे बेटा आपका ये जो, अ, COINAGE METALS के ऊपर जितनी भी प्रॉपर्टीज़ हैं, क्वेश्चंस हैं, वो आपके यहाँ पे फिनिश होते हैं। नेक्स्ट लेक्चर बच्चों आपको जल्दी से देखने को मिलेगा। बाकी डी ब्लॉक के जो हमारे एलिमेंट हैं उसके ऊपर, क्योंकि वहाँ से जहाँ से क्वेश्चंस बनेंगे मैं उन्हीं एलिमेंट डिस्कस कर रहा हूँ, ठीक है। Thank you, thanks for watching.